मुझे खुशी हो रही है इंडो पैसिबिक एकोनोमिक फ्रेमवर्क इस खेत्र को ग्लोबल एकोनोमिक ग्रोध का इंजीन बनाने की हमारी सामुहिक इच्छा शक्ति की घोठणा है इस महत्रपों पहल के लिए मैं राजपती बाइडन को बहुत-बहुत धन्यवाद देता हू इंडो पैसिबिक छेत्र में मैनुफेक्टरिंग, आर्थी गतिविदी, वैश्विक व्यापार और निवेश का केंद्र है इतिहास इस बात का गवाह है कि इंडो पैसिबिक छेत्र के प्रेट प्रवावों में भारत सदियों से एक प्रमुकेंद्र रहा है यह उलेखनी है कि विश्व का सबसे प्राकिन कमर्थियर पोर्ट भारत में मेरे होम स्टेट गुजरात के लोथल में था इसलिए यह आवशक है कि हम छेत्र की आर्थिक चुनोतियों के लिए साजा समाधान थोजें रतनात्वक व्रवस्थाएं बनाएं एक्सलिंसी भारत एक इंक्लूजिव और फ्लेक्सिबिलिटी फ्लेक्सिबल इंडो प्रसिपिक एकोनोमिक फ्रेमवर्क के निर्माण के लिए आप सभी के साथ काम करेगा मेरा मानना है कि हमारे बीच रेजिलियन सप्लाइचेंज के तीन मुख्य आधार होने चाहिए ट्रस्प, ट्रांसपरंसी एंड टाइमलीनेस मुझे विश्वास है कि हप्रेमवर्क इन तीनों स्तंभों को मजबूत करने में सहायक होगा और इंडो प्रचेप उच्छेद्र में विकाश, शांती और समरुत्री का मार्ग प्रसस्थ करेगा बहुत पर धन्वाद